So hello and welcome back to my channel the Education Hub. तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमने एस एल एम की यानी कि School Leadership and Management की स्टार्ट कर दी थी सीरीज़, जिसमें मैं आपको एक एक टॉपिक एक्सप्लेन करने वाली हूँ। टोटल 25 या 26 टॉपिक्स हैं यूनिट 5 में। अगर यूनिट 5 के सारे टॉपिक्स को मिला दे तो 25 या 26 टॉपिक्स हैं, उनको मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ, ठीक है, टॉपिक बाय टॉपिक। और इसमें सारे टॉपिक्स कवर होंगे, ऐसा नहीं है कि कोई ईजी टॉपिक है तो वो स्किप करने वाली हूँ या फिर कोई मुश्किल टॉपिक है तो बस उसी को कराऊंगी, ऐसा कुछ नहीं है। सारे टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे, वो भी सीरीज़ में आपको मिलेंगे, ठीक है। मेरे आप प्लेलिस्ट सेक्शन पर जाके एस एल एम की वीडियोस देखोगे तो आपको वहाँ पे सीरीज़ में मिल जाएंगे। और वहाँ पे कुछ ओल्ड वीडियोस भी हैं जिसमें कुछ टॉपिक्स पढ़ाए हुए हैं, वो भी है, लेकिन आज से जो मैं स्टार्ट करूँगी वो सीरीज़ भी आपको उसी प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएगी। मैंने लास्ट वीडियोस Lesson plan पे बनाई थी और D.el.ed में या B.ed dpse में हम जो भी फाइल्स क्रिएट करते हैं अपने स्कूल एक्सपीरियंस प्रोग्राम के द्वारा टाइम पे, या फिर हम अपने D.el.ed कोर्स में जो भी फाइल और असाइनमेंट्स क्रिएट करते हैं उस पर मैंने बनाई थी। तो अगर आपको Lesson plan चाहिए, हिंदी इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए होंगे, सारे सब्जेक्ट्स होंगे उसमें, ठीक है। तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके वहाँ Lesson plan सीरीज़ नाम से प्लेलिस्ट है, वहाँ पे जाके एक्सेस कर सकते हैं उनका। या फिर अगर आपको फाइल्स और असाइनमेंट चाहिए सीरीज़ में तो भी आप मेरे प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके D.el.ed important files and assignment में जाइए, वहाँ पे आपको सारी फाइल्स और असाइनमेंट्स मिल जाएंगे। और अगर मैं कोई फाइल स्किप कर, कर चुकी हूँ तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं उस पर भी वीडियो बना दूँगी, ठीक है। तो अब आइए बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे आज का हमारा टॉपिक है school management. School management पढ़ने के लिए सबसे पहले हम स्कूल का मीनिंग तो हम ऑलरेडी हम जानते ही हैं, पिछली वीडियोस में हमने देखा है। तो school management जानने के लिए स्कूल का मतलब हमें पता चल चुका है और अब हम जानेंगे management का मतलब। सिंपल अपनी लाइफ में अगर हम देखें management का क्या मतलब होता है, ये एक डेली एक्टिविटी है जो भी किसी भी काम को करने के लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे कि आपको एग्ज़ाम है, जैसे आपके एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, ठीक है, तो आप उसके लिए कैसे प्लान करोगे, अपने टाइम को कैसे मैनेज करोगे, अपने ओवरऑल वर्क को कैसे मैनेज करोगे, मुझे इस सब्जेक्ट को इतना टाइम देना है, मैथ्स को कम टाइम देना है, और दूसरे सब्जेक्ट को ज़्यादा देना है, ऐसे आप कैसे मैनेज करोगे, ठीक है। तो वो आप अपना एक प्लान बनाते हो वो डेली लाइफ के लिए, ठीक है। जैसे हम उठते हैं, हमें स्कूल जाना है, तो सबसे पहले हमारा क्या होता है, हम मैनेज कर चुके हैं कि सुबह हमें उठना है, फ्रेशन अप होना है, फिर रेडी होना है, फिर ब्रेकफास्ट करना है, फिर स्कूल जाना है, स्कूल से आके ट्यूशन जाना है या किसी कोचिंग जाना है, या फिर सोना है, ठीक है, या फिर सेल्फ स्टडी का टाइम है, होमवर्क का टाइम है। तो ये सब जो है वो एक management का पार्ट होते हैं और इसी को ही हमें लिखना है। हमें इसमें ज़्यादा थ्योरी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कि कंफ्यूजिंग कंफ्यूजिंग लिखा हुआ है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, हमें इसको बस समझ कर चलना है। अब देखिए, अगर कोई टीम है उसको भी मैनेज करना पड़ेगा। जैसे कि हमारा स्कूल है, उसका क्या गोल होता है, हमारा डेवलपमेंट होता है, स्टूडेंट्स का डेवलपमेंट होता है, तो वहाँ के जो भी मेंबर्स होंगे, ठीक है, वो सब अपना टाइम मैनेज करेंगे। जैसे स्कूल में टाइम टेबल भी फॉर्म होता है कि इतना टाइम इस सब्जेक्ट को मिलना चाहिए, उतना टाइम इस सब्जेक्ट को मिलना चाहिए, ठीक है। ऐसा तो है नहीं रोज़ रोज़ हमारे गेम्स के पीरियड होते हैं या फिर रोज़ रोज़ हमारा लाइब्रेरी पीरियड होता है, होता है लेकिन वो लिमिट में होता है, क्योंकि हमें पता है कि मेन हमारे लिए क्या है। गेम्स का रेगुलर हो सकता है, regular math, science, English, SST, ठीक है, इन सब का रेगुलर होता है। तो ये सब जो होते हैं जब ग्रुप में काम करके भी, अलग-अलग काम करते हुए भी, जैसे इंग्लिश टीचर इंग्लिश का करे, करेगी कि मुझे पहले ये चैप्टर पढ़ाना है, लेकिन वो बाकी टीम अप लोगों के साथ भी टीम करेगी, बाकी टीचर से कि अगर आपका सब्जेक्ट पूरा हो गया तो मैं क्लास ले लेती हूँ, सिंपल, ठीक है। तो वो अपना अपना काम करते हुए भी, इंडिविजुअली वर्क करते हुए भी उनका जो कॉमन ऑब्जेक्टिव है उसको अचीव करने के लिए वो ग्रुप management करेगी, ठीक है। इसमें यही लिखा हुआ है। और अगर कोई सिंगल पर्सन है तो वो अपने अकॉर्डिंग टाइम फ्रेम करता है। जैसे कि कुछ लोग होते हैं सुबह उठ के पढ़ते हैं, कुछ रात में पढ़ते हैं, तो वो अपने अकॉर्डिंग, अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग टाइम मैनेज करते हैं। और जो ग्रुप्स होते हैं वो एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन से management करते हैं, ठीक है। अब डेफिनेशंस देख लेते हैं कि डिफरेंट स्कॉलर्स ने management को कैसे डिफाइन करा है। तो सबसे पहले हारोल्ड कून्ट्स कहते हैं कि management एक ऐसी कला है जिसमें हम अपना काम करते हैं लोगों के साथ मिलके, यानी एक ग्रुप में एक फॉर्मल तरीके से, यानी सिस्टमैटिक तरीके से। सिस्टमैटिक तरीका क्या होगा कि तुम ये काम करोगे, मैं वो काम करूँगा, हमें ऐसे करना है, वैसे करना है, मैनेज कर लिया प्रॉपर, ठीक है। तो क्रेटिनर क्या बोलते हैं, management एक ऐसा प्रोसेस है जो हम दूसरों के साथ करते हैं, एक हमारा जो भी ऑब्जेक्टिव है, हमारा ऑर्गेनाइजेशन का जो भी ऑब्जेक्टिव है उसे अटेन करने के लिए, और रिसोर्स को जितना कम से कम हम यूज़ कर, मतलब जैसे इन्वायरमेंट में रिसोर्स है तो उनको प्रॉपरली हम कैसे यूज़ कर पाएँ, ठीक है, जो हमारे पास लिमिटेड रिसोर्स है उनको हम कैसे यूज़ करें और हम अपना ऑब्जेक्टिव अटेन करें, उसके लिए management होती है या फिर प्लानिंग भी बोल सकते हैं इसको, ठीक है। अब टेरी क्या बोलते हैं, management एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि फोर टू फाइव स्टेप्स हैं। जैसे कि सबसे पहले होता है प्लानिंग, प्लान करना है सबसे पहले कि क्या हमारा ऑब्जेक्टिव है, सबसे पहले तो ये होगा ऑर्गेनाइज कि कौन सा काम कैसे होगा, ठीक है, फिर एक्चुअलाइजिंग, कंट्रोल करना, फिर अकम्प्लिमेंट ऑफ ऑब्जेक्टिव, फिर उसके बाद क्या होगा, हमारा जो ऑब्जेक्टिव है वो हमें मिल जाएगा। एम सी फार्लेन कहते हैं management एक ऐसा कॉन्सेप्ट, एक एक पर्पस है, कॉन्सेप्ट का, थ्योरी का, एनालाइज का पर्पस है जिसमें हम क्रिएट करते हैं, डायरेक्ट करते हैं, मतलब कुछ नया बनाते हैं, कुछ काम करते हैं कोऑर्डिनेशन से। जहाँ पे भी आपको management वर्क दिखे, कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन, ह्यूमन एफर्ट्स के ये ज़रूर वर्ड आएगा कि हम लोग मिलके।
जैसे अगर हम school management की बात करें तो स्कूल में इंडिविजुअल तो होगा नहीं, ग्रुप management है, तो ग्रुप में हम क्या करते हैं, कोऑर्डिनेशन से, कॉपरेशन से ह्यूमन के एफर्ट, जो हमारे एफर्ट्स हैं उनको यूज़ करते हैं और अपना ऑब्जेक्टिव को अटेन करते हैं। ऑब्जेक्टिव अटेन करने के लिए ही management बनाना होता है। आज हमारा अगर कोई प्लान नहीं है दिन का, जैसे संडे को हम ज़्यादातर बोलते हैं कि आज हमारा फ्री डे है, जो मन करेगा वो करेंगे, तो उस दिन हमने कुछ management नहीं करी, ठीक है। या फिर हम इसको भी बोल सकते हैं कि सिक्स डेज़ की management, हमारे पास वीक की management है कि एक दिन हम आपको खुद को टाइम देंगे, तो ये भी एक management का पार्ट है। अब फिफ्थ है हेनरी फेयोल, ये क्या कहते हैं, to manage is to forecast, यानी प्लान करना है, ऑर्गेनाइज करना है, लोगों को कमांड देनी है। ऐसे जो भी लीडर होगा वो प्लान करेगा, फिर ऑर्गेनाइज करेगा कि कब होना है, कैसे होना है, फिर जो वो मेंबर्स को कमांड करेगा उनको, उनके बीच में कॉपरेशन होगी और कंट्रोल करेगा, जिससे हमारे ऑब्जेक्टिव अटेन हो जाए, ठीक है। तो ये जो सारी डेफिनेशंस हैं जो डिफरेंट स्कॉलर्स ने दी हैं हमें, इन सबसे मतलब एक ही निकल के आ रहा है, सबके बोलने का तरीका बस बदल जाता है और ज़्यादा आपको फोकस करने की ज़रूरत नहीं है डेफिनेशंस पे, ठीक है। ज़्यादा ऐसे डेफिनेशन पूछा नहीं जाता। अब हमने डेफिनेशंस देख ली, अब हम देखते हैं कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स कि क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं school management की। सबसे पहला है management एक गोल ओरिएंटेड है, यानी कि अगर हमें किसी भी चीज़ को मैनेज करना है, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, हमारे पास एक गोल, एक ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, ठीक है, कि हमें क्या करना है क्या नहीं करना। अगर वो नहीं होगा तो हम प्लानिंग बनाएंगे किसके लिए। सेकंड है management मल्टी डायमेंशन होता है। इसका ये मतलब है कि ये सब चीज़ों को फोकस करता है, अ, अपने एम्प्लॉयज़ को भी, उनका कैसा काम है, उनकी यूनिटी, कौन काम कैसा करेगा, कौन से काम से सक्सेस मिलेगी, मतलब इसमें एक डायमेंशन नहीं है, मल्टी डायमेंशंस है। Management पर से पर परवेसिव है, इसका ये मतलब है ये हर एक लेवल पर चाहिए होता है। ऐसा नहीं है कि आपको मैथ पढ़नी है तो आपने मैथ मैथ के लिए मैनेज कर लिया टाइम, बाकी का आप जैसे होता रहेगा हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। ऐसी स्कूल्स में भी, अगर मैं स्कूल का एग्जांपल लूँ तो स्कूल में भी डिसाइड होता है कि बच्चों को इस चीज़ के लिए ऐसा management होनी चाहिए, सिर्फ ये नहीं एकेडमिक्स की, को करिकुलर एक्टिविटीज़, ठीक है, सबके लिए management होनी चाहिए, हर एक लेवल पे रिक्वायर होता है। Management is a continuous process. अभी जैसे हमने देखा हर एक लेवल पे ज़रूरी है, तो ये कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस भी होगा, इसमें प्लानिंग होगी, ऑर्गेनाइज होगा, ठीक है, प्लान करेंगे हम फिर कि हमें क्या ऑब्जेक्टिव है, ऑर्गेनाइज करेंगे कि क्या-क्या चीज़ें चाहिए, डायरेक्ट और स्टाफिंग करेंगे, मतलब डायरेक्शन देंगे लोगों को, जो भी हमारा स्टाफ होगा, कंट्रोल करेंगे। तो ये है, इसमें कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस है। फिर जब हमारा ऑब्जेक्टिव अटेन हो जाता है हम आगे उसे कंटिन्यू करते हैं या फिर कोई नया ऑब्जेक्टिव लाते हैं। जैसे कि मैथ्स कंप्लीट हो गई, अब हम पढ़ेंगे साइंस या एसएसटी, ठीक है, उसके लिए हमने management बना ली, तो कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस है। ये ग्रुप एक्टिविटी होती है, अकेले हम कुछ भी मैनेज नहीं कर सकते। सपोज आप एसएसटी के टीचर हैं, आप सोचेंगे कि, अ, मैं एक पीरियड ले लूँ, दो पीरियड ले लूँ, लेकिन जब तक आप बाकी टीचर से कोऑपरेट नहीं करेंगी, उन्हें भी तो अपना काम होगा ना। तो आपको ये ग्रुप एक्टिविटी है, आपको सबके साथ मिलके काम करना चाहिए।
और करना पड़ेगा भी, क्योंकि इसमें टीम वर्क, कोऑर्डिनेशन, इन सब की बहुत ज़रूरत होती है। ठीक है, अब आते हैं डायनामिक इन नेचर। इसका मतलब है कि ये अपने आप को उस इन्वायरमेंट में ढाल लेता है। जैसे कि एक स्कूल का एग्जांपल लेते हैं जिससे कि हमें इजीली समझ आए कि अगर स्कूल में आज हाफ डे है, ठीक है, थ्री पीरियड्स लगेंगे सिक्स की जगह या फोर लगेंगे एट की जगह, तो क्या पीरियड हमारे लिए इंपॉर्टेंट है? ऐसा तो नहीं है एक लाइब्रेरी दे देंगे, एक लैब पीरियड दे देंगे, ऐसा नहीं होगा ना। तो अपने आप को आपस में वो डाल लेगा, चेंज के साथ वो ढाल लेगा, ठीक है। और अगर ऐसा है कि हमारे पास आज हमने ये रूल बना दिया, हिंदी है तो ऐसी ही पढ़ाई जाएगी और इतनी देर के लिए पढ़ाई जाएगी, लेकिन आगे हमें और टाइम की ज़रूरत है, तो ऐसा नहीं है, ये एक समय पे ही काम कर सकता है, मतलब इसको चेंजेस की भी ज़रूरत होती है। सेवन्थ है management इंटेंजिबल है। इंटेंजिबल का मतलब है ये दिखता नहीं है, management कोई बॉडी तो है नहीं जो हमें दिखाई देगी, ठीक है, ऐसा तो नहीं है हमें दिखाई देगा, लेकिन इसकी प्रेजेंस को हम फील कर सकते हैं। जैसे कि हमने गोल अचीव कर लिया तो हमें लगेगा कि हाँ हमने अच्छे से management की थी। ऐसा तो है नहीं कि one plus one two two हमें आंसर मिल गया, ऐसा नहीं होता, ये सीन नहीं है, मतलब हम इसको देख नहीं सकते। अब मेन पॉइंट है management बोथ साइंस और आर्ट्स भी है। साइंस कैसे है, इसमें कुछ ऐसे principal है, साइकोलॉजी के principal है, मैथ के principal है, टाइम वगैरह मैनेज होता है ना, और ह्यूमन नीड्स को देखता है, इकोनॉमिक्स है, सोशियोलॉजी है, तो इन सबको देख के ये साइंस हम इसको कह सकते हैं। लेकिन अब ये आर्ट कैसा है, ठीक है, ये आर्ट कैसा है, अब हम ये देख लेते हैं कि हमें अपनी नॉलेज स्किल को कैसे डालना है, अपनी इमेजिनेशन, अपनी इनोवेशन किससे हम इसको कैसे बनाएंगे, कैसे अप्लाई करेंगे। इसलिए हम बोल सकते हैं कि ये बहुत, ये बोथ साइंस और आर्ट्स है, ठीक है। होप है आपको ये बात समझ आई होगी कि कैसे ये साइंस और आर्ट्स है। अब नेक्स्ट टॉपिक हम देखते हैं। देखिए हमने जो यूनिट वन का टॉपिक पढ़ा था, टॉपिक टू क्या था हमारा, school management. तो school management को समझने से पहले हमने management समझा कि management क्या होता है, ठीक है। तो management समझने के बाद अब हम school management को इजीली समझ सकते हैं। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है meaning and concept of school management, कि school management क्या होता है। तो स्कूल का मतलब हमें पता है एक सोशल इंस्टीट्यूशन है जहाँ पे एक एजुकेशन दी जाती है बच्चों को, और वो एजुकेशन कौन देता है, टीचर्स देती हैं। वो मतलब गाइडेंस और सुपरविजन में टीचर्स, टीचर्स को भी गाइड किया जाता है, उनकी सुपरविजन में वो बच्चों को नॉलेज देती हैं, ठीक है। ये एक ऐसा एनवायरनमेंट होता है स्कूल जहाँ कैसे हमारी लाइफ की एक्टिविटीज़ हैं, अ, हमारी लाइफ कैसी होनी चाहिए, हम क्या-क्या ऑक्यूपेशन आगे जाके ले सकते हैं, और स्टूडेंट्स की डेवलपमेंट के लिए उन्हें कई सारी हम नॉलेज देते हैं। इसमें क्या-क्या इंक्लूड होता है, लोग होते हैं स्कूल्स में, मतलब टीचर्स हो गई, स्टाफ्स हो गया, गुड्स हो गया, मटेरियल वगैरह होते हैं, कैपिटल मतलब मनी, इंफॉर्मेशन, सब कुछ ऐसा होता है ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है। तो अब इन सबको हमें मैनेज करने की भी बहुत ज़रूरत है कि कौन कैसे काम करेगा, कौन कैसे वर्क करेगा। इसके लिए प्लान्स चाहिए, उनको इम्प्लीमेंट करना भी है हमें, मतलब प्लान बना लिए उन्हें लागू करना है, और उसके बाद क्या करना है, हमें इवेलुएट करना है, यानी कि ये देखना है कि हमने ये जो प्लान बनाए थे सक्सेसफुल रहे कि नहीं रहे, और अगर नहीं रहे तो हम इसे रीप्लान करेंगे, ठीक है, या फिर नेक्स्ट स्टेप में इम्प्रूवमेंट करेंगे।
तो अगर हम समझें कि school management क्या होता है, एक ऐसा मतलब अपने रिसोर्स को यूज़ करके, जैसे कि टीचर्स हैं रिसोर्स में, ह्यूमन रिसोर्स में principal है, स्टाफ्स हैं, और फिजिकल रिसोर्स क्या है जो हमारे पास बिल्डिंग है, फर्नीचर है, मनी है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इन सबको यूज़ करके इन्हें कैसे मैनेज करना है कि ये प्रॉपरली यूटिलाइज हो विदाउट हार्मिंग द नेचर। अगर हम प्रॉपरली यूटिलाइज कर पाएँ अपने रिसोर्सेज को इन अ स्कूल, ठीक है, तो वो school management कहलाएगा, ठीक है। और ये सब रिस्पॉन्सिबल होता है, school management किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, जो भी रिसोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं उनको प्रॉपरली मैनेज करके हम स्टूडेंट्स में नॉलेज को इम्पार्ट करेंगे। तो सिंपल सा school management का ये मीनिंग होता है। अब हम देखेंगे कि क्या मुख्य लक्ष्य हैं स्कूल के management के, यानी कि क्या सेलिएंट फीचर्स हैं school management के, ठीक है। तो सबसे पहला ये एक अप्लाइड ब्रांच है, यानी कि इसमें टेक्निक्स वगैरह यूज़ करके हम सब कुछ अपने गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स को मैनेज करते हैं, ठीक है। मतलब कि जो हमने कुछ टेक्निक्स बनाई, ठीक है, इस टेक्निक से चलना है, और जो भी हमारा गोल है, गोल क्या होता है स्कूल का ये आप सभी को पता है और मैं पहले भी बता चुकी हूँ, उसको अचीव करने के लिए हमने कुछ प्रिंसिपल्स, कुछ टेक्निक्स बनाई हैं। ये डायनामिक इन नेचर है, यानी कि इसमें चेंजेस का स्कोप है और बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट का स्कोप है, नई इनोवेशंस का स्कोप है, मॉडिफिकेशन यानी चेंजेस का स्कोप है। कुछ चीज़ें डिलीट कर सकते हैं जो हमें अच्छी ना लगे और जो सूटेबल ना हो उन्हें हम डिलीट करके और जो अच्छी हो उनके जगह पे रिप्लेस करके ऐड कर सकते हैं। थर्ड, इसमें यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज है, यानी कि स्कूल का एम ही होता है कि अपने पास जो भी रिसोर्सेज हैं हम उनको बेस्ट यूटिलाइज करें उन रिसोर्सेज को, ठीक है। और इससे मैन यानी कि जो भी हमारे पास ह्यूमन पावर है उसको, ह्यूमन रिसोर्स है उसको, मटेरियल है, फाइनेंशियल रिसोर्स है, सबका हम प्रॉपर यूज़ करके, ठीक है, तब हम अपने गोल और ऑब्जेक्टिव को अचीव करें। इनो-, इन्वॉल्वमेंट ऑफ Leadership, यानी कि इसमें एक लीडर होता है, जैसे कि स्टूडेंट्स हैं उनके ऊपर टीचर्स होती है, टीचर्स के ऊपर हेड होते हैं, मतलब वो principal वगैरह भी हम कह सकते हैं, ठीक है। तो टीचर, स्टूडेंट, पेरेंट्स सबके ऊपर एक हेड होता है स्कूल का, ठीक है, उसको लीड, वो लीडर होता है और उसके अंदर वर्किंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, इफेक्टिव और एफिशिएंट वो लीडर होना चाहिए, तभी स्कूल प्रॉपरली वर्क करेगा। ये मल्टी डिसिप्लिनरी है, मतलब इसमें कई सारे कॉन्सेप्ट इंक्लूड है, जैसे कॉन्सेप्ट थ्योरी है, इसमें principal है, मतलब हमारे अंदर सब कुछ होना चाहिए। फिलॉसफी, स्टूडेंट्स को समझें, साइकोलॉजी समझें, सोशियोलॉजी समझें, इकोनॉमिक्स समझें, तभी हम प्रॉपरली एक स्कूल को मैनेज कर पाएँगे जब हम सब चीज़ों को कैटर करके समझ पाएँ। अगर हम सिर्फ स्टूडेंट्स को नहीं समझते, स्टूडेंट की मेंटालिटी क्या है, स्टूडेंट्स को गेम्स पीरियड की भी ज़रूरत है, अगर हम ये ना समझें और उन्हें सिर्फ मैथ्स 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 साइंस या S S T S S T के पीरियड देते रहे, ठीक है, उनकी साइकोलॉजी ना समझे, तो वो ईजीली मैनेज नहीं कर पाएगा, हमारा management ही गलत होगी। या फिर हमें ये लगे कि बच्चों को इंग्लिश आनी चाहिए सिर्फ, तो उसके लिए इंग्लिश के पीरियड लगा दिए, फिलॉसफी नहीं समझ पा रहे हम, ठीक है। या फिर हमने बोला हमें, अ, इतने सारी चीज़ें चाहिए, ये ये चाहिए हमें अपने स्कूल में, इतने टेक्नोलॉजी चाहिए, हर एक रूम में ये चाहिए, सब तो इकोनॉमिक को हमने नज़रअंदाज करा, तो इससे भी क्या होगा हमारा, इससे हम ये कह सकते हैं कि हमारा जो स्कूल है उसका प्रॉपर management नहीं हो पा रहा, ठीक है। अब है गोल ओरिएंटेड। स्कूल का अपना एक गोल होता है, प्री डिटरमाइंड ऑब्जेक्टिव होते हैं, प्री डिटरमाइंड गोल्स होते हैं, एम्स होते हैं, यानी कि पहले से ही निर्धारित होते हैं कि हमें ये अचीव करना है। ये हम पिछले टॉपिक्स में भी पढ़ चुके हैं, इसलिए मैं इस पर ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रही। Art well as, as well as science, ये हमने आपको याद होगा पिछले में भी करा था कि art as well as science. तो school management में क्या होता है, अपनी स्किल्स को दिखाने का हमारे पास ऑप्शन होता है। जैसे टीचर्स हैं, principal हैं, वो अपनी स्किल दिखा पाएँ, ठीक है, क्रिएटिविटी दिखा पाएँ, वो आर्ट्स का पार्ट होगा। और इसमें प्लानिंग है, एग्जीक्यूटिंग है, कंट्रोल करते हैं हम, जो मैं आपको बता चुकी हूँ, प्लान करेंगे फिर उसे लागू करेंगे, कंट्रोल करेंगे, तो ये एक साइंस का पार्ट है, क्योंकि इसमें एक्सपेरिमेंट होगा कि हम एक्सपेरिमेंट करके देख रहे हैं कि हमारी पॉलिसी ठीक है कि नहीं, फिर हमें समझ आया कि थोड़ा गलत है तो हम उसे चेंज करेंगे, तो ये एक साइंस का पार्ट हो गया इस वजह से। तो ये दोनों का कॉम्बिनेशन है, ना तो ये आर्ट्स है ना ये, मतलब ये आर्ट्स भी है और ये साइंस भी है। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कई बार आ जाता है। ये थ्योरेटिकल नहीं है, प्रैक्टिकल है, यानी ये नहीं है कि थ्योरी में लिखा है अच्छा लग रहा है कि बच्चों को इतने लैब्स के पीरियड मिलेंगे, इतना, अ, एस एस टी कराएँगे, इतना ये कराएँगे, लेकिन अगर आप प्रैक्टिकल लाइफ में देखें कि टीचर्स ने बोल दिया कि हम बच्चों को फील्ड विजिट कराएँगे, लेकिन फील्ड विजिट कराते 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 क्या हुआ, वो एक ही टॉपिक पढ़ा पाई है दो तीन महीने में, सब कुछ बच्चों को नॉलेज नहीं मिल पाई, ठीक है। तो ये प्रैक्टिकल है, तो ये एक प्रैक्टिकल है ना कि थ्योरी, हमें प्रैक्टिकली सोचना पड़ेगा। ये सोशल एंड पॉलिटिकल बेसिस का एक सोशल और पॉलिटिकल बेस भी है, यानी कहीं सोशोलॉजिकल और पॉलिटिकल फिलोसफी पे बेस है, यानी कि जैसे इंडिया में हम डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स को फॉलो करेंगे, ऐसा तो नहीं है एक ही जो बोल दिया गया, ऐसे principal ने जो बोल दिया वो ही फॉलो होगा, नहीं। जैसे इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है तो यहाँ पे सबको बोलने का अधिकार है, ऐसे ही स्टूडेंट्स को और टीचर्स को कि वो अपने हेड को कुछ बोल सके, और जो principal होगा या जो हेड होगा, जो लीडर होगा, सही मायने में जो लीडर होगा, वो सुनता है अपने फॉलोअर्स की बातें, ठीक है। तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि सोशल और पॉलिटिकल बेस है इसका। सो, अब हम ये देखेंगे कि क्या objectives होते हैं school management के, ठीक है, कि क्या हमें अचीव करना है, कैसे अचीव करना है। तो सबसे पहला होता है इम्पार्ट क्वालिटेटिव एजुकेशन, यानी कि स्टूडेंट को एक क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करें, वो अपने थॉट्स को एक्सपैंड कर सके, अपने आउटलुक को वाइडन कर सकते हैं, मतलब वो, वो अपने समझ को, अपने माइंड को थोड़ा बड़ा करके देखें, अपने माइंड को प्रॉपर यूज़ कर पाएँ, ठीक है, अपना कैरेक्टर डेवलप कर पाएँ, उनमें एस्थेटिक सेंस डेवलप हो, वो कम्युनिटी, नेशन और ख़ुद के लिए काम कर पाएँ। तो हमें स्कूल, अ, स्टूडेंट्स में क्वालिटेटिव एजुकेशन डेवलप करनी है। और सेकंड हमारा ऑब्जेक्टिव है फुल यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, यानी कि जो भी अवेलेबल रिसोर्सेज हैं, man, material, method, money etcetera, कोई भी है उसको हमें प्रॉपरली यूज़ करना है। थर्ड है टू डिस्चार्ज सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि हमें स्टूडेंट्स में ऐसा डेवलप करना है माइंड कि उनको एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि उनको अपने फ्यूचर के बारे में सोचना है, अपनी सोसाइटी के बारे में सोच के वर्क करना है, अपनी कम्युनिटी के बारे में सोच के वर्क करना है, उनके अंदर हमें ऐसी वैल्यूज़ को डेवलप करना चाहिए। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है ना केवल स्टूडेंट्स के लिए लेकिन जो भी टीचिंग स्टाफ्स है उनके लिए, क्योंकि टीचिंग एक ऐसा प्रोफेशन है जो बहुत एक रिस्पेक्टेबल प्रोफेशन होता है दुनिया के किसी भी अगर हम कोने में जाके देखें तो, ठीक है। तो इसलिए school management में टीचर को भी हमें रिस्पेक्ट देनी है अगर हम मैनेजर हैं तो, और उनकी डेवलपमेंट, उनकी ग्रोथ के लिए भी उन्हें हमें एक रिप्यूटेड सैलरी भी देनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने इतनी कम सैलरी दी उनका मन भी नहीं करेगा पढ़ाने का, और एक साइकोलॉजिकल बात भी है, ठीक है। तो नेक्स्ट है to provide and maintain congenial environment in the school, यानी कि स्कूल का एनवायरनमेंट एक हेल्दी एनवायरनमेंट होना चाहिए। यहाँ के आई की फीलिंग नहीं हो के वी की फीलिंग होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ मैं ही मैं हूँ, हमें वी की फीलिंग, फीलिंग होनी चाहिए कि हम सब एक हैं, ठीक है। ऐसी फीलिंग होगी तो स्टूडेंट्स को भी अच्छा लगेगा और सब लोग इजीली अच्छा वर्क कर पाएंगे। फिजिकल एनवायरनमेंट अच्छा होना चाहिए स्कूल का, साइकोलॉजिकल एनवायरनमेंट, सोशल एनवायरनमेंट सब भी अच्छा होना चाहिए। नेक्स्ट है to comply with other department. जैसे स्कूल है वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि मैं अपनी मर्जी से चलूँगा, अगर ऑर्डर्स आए हैं ऊपर से स्कूल्स ऑफ होने हैं, क्लोज होने हैं, तो हम तो भाई खोलेंगे क्योंकि हमें खोलना है, तो ऐसा नहीं है। हमें बाकी डिपार्टमेंट जैसे कि एनजीओ वगैरह से, हायर ऑफिशियल से, पॉलिसी से, सबके पॉलिसी, सबके रूल, सबके रेगुलेशंस को हमें फॉलो करना है। ये नहीं कि अपना स्कूल है तो जो मन करेगा हम वो करेंगे, ऐसा नहीं होता। हमें सबके सब डिपार्टमेंट के साथ मैनेज करके चलना पड़ता है। नेक्स्ट है टू इवेलुएट स्कूल की स्कूल्स परफॉर्मेंस, यानी कि हमें ये देखना है कि स्कूल की परफॉर्मेंस कैसी है, उसको रिव्यू करना है और रिव्यू करते करते उसमें कुछ चेंजेस भी लाने हैं। हमेशा स्टडी मतलब हमेशा सेम चीज़ नहीं फॉलो करनी चाहिए। अगर हमें लगे कि यहाँ पे कमी आ रही है तो हमें उसे चेंज भी करना पड़ेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है एस एल एम में, P D C A, plan do check check act. आप ये ज़्यादातर टॉपिक्स में इस टॉपिक को अप्लाई कर सकते हो, बट ये चार वर्ड्स को समझ लो पहले, फिर वो कोई भी टॉपिक आए, वो कोई सी भी यूनिट से टॉपिक आए, आप उसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये सिर्फ management के लिए ही नहीं है, ये हर एक एस एल एम में मैं आपको भी बता रही हूँ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है प्लान डू चेक एक्ट। यानी सबसे पहले हम कोई भी चीज़ को हमें ऑब्टेन करना है तो हमें एक प्लान करना पड़ेगा कि क्या हमें, अ, करना है, कैसे हमें करना है, हम इस चीज़ को प्लान करेंगे। उसके बाद हम वो इम्प्लीमेंट करेंगे, यानी प्लान हमने कर लिया, अब हम डू करेंगे, यानी अब उस हम चीज़ को इम्प्लीमेंट करेंगे, ठीक है। फिर चेक करेंगे कि क्या हमने जो सोचा था, हमारी जो स्ट्रैटेजी थी वो ठीक थी, वर्क करी कि नहीं करी, उसे चेक, चेक करेंगे। अगर चेक करने के बाद उसमें कोई कमी आई तो हम वापस से एक्ट करेंगे, ठीक है। एक्ट हो गया, अब उसके बाद वापस से हम एक न्यू चीज़ों को प्लान करेंगे। तो ये सारी जो एक साइकिल है, ये साइकिल की तरह चलती रहती है। इस चीज़ को आप किसी भी टॉपिक में यूज़ कर सकते हैं, प्लान डू चेक एक्ट। अगर आप ये लिखोगे ना और आपको फिर, फिर नंबर मिल जाएंगे प्रॉपरली, ठीक है।
तो ये तो हमने पढ़ लिया कि क्या इसके ऑब्जेक्टिव्स हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा प्रिंसिपल्स। तो सबसे पहला होता है इसमें डिवीजन ऑफ वर्क, यानी कि जो काम होता है सब स्टाफ्स में बढ़ जाता है उनके इंटरेस्ट, एप्टीट्यूड और एबिलिटी के, एबिलिटी के अकॉर्डिंग। जैसे कि अभी हम ये कोर्स कर रहे हैं, ठीक है, तो हम टीचर्स हैं तो हमें टीचिंग मिल जाएगी, मतलब ये सब्जेक्ट्स हमें पढ़ाने हैं, ठीक है। और बाकी वर्किंग स्टाफ हैं, जैसे रिसेप्शनिस्ट होते हैं, फाइनेंस संभालते हैं, ठीक है। और हम ऊपर बड़ी क्लासेस में जाएंगे, एलिमेंट्री क्लासेस से ऊपर के लिए जाएंगे तो हमें एक सब्जेक्ट मिल जाएगा कि आपको मैथ पढ़ानी है, हिंदी पढ़ानी है। तो हमारे इंटरेस्ट, एप्टीट्यूड और एबिलिटी के अकॉर्डिंग काम बढ़ जाएगा। सिर्फ ऐसा नहीं कि टीचर्स का स्कूल के management में बहुत लोग काम करते हैं, ठीक है, और बहुत लोगों की इन्वॉल्वमेंट होती है, सब में काम बढ़ जाता है। सेकंड है अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है। तो ये राइट हमें, मतलब प्रॉपर अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें लोगों को देनी है। जो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी निभा पाए, अच्छे से निभा पाए, हमें उसको वो काम देना चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक ही काम हम दस लोगों से, इधर दस लोगों का काम हम एक से करा रहे हैं, ठीक है, प्रॉपर हमने रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दी, या फिर हम एक ऐसे इंसान से काम करा रहे हैं जिसको रिजल्ट अच्छे से देना नहीं आ रहा, जो अच्छे से मैनेज नहीं कर पा रहा, तो वो गलत हो जाएगा। हमें प्रॉपरली अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी लोगों को देनी है। थर्ड है डिसिप्लिन, ठीक है। इसमें क्या होगा, जो भी रूल्स हैं, जैसे कि रिलीजियस हैं, रिलीजन्स हैं, रीजन्स हैं, कल्चर है, ये सब लोग एक साथ पढ़ते हैं, यानी अलग-अलग धर्म जाति के लोग, किसी का इकोनॉमिक बैकग्राउंड कैसा है, कोई अमीर है, कोई गरीब है, सब लोग एक ही स्कूल के अंदर पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो हमें ऐसा नहीं है कि ये मछली मार्केट बन जाएगी जो ज़्यादा टीचर यूज़ करते हैं, तो वो तब बनेगी जब कोई रूल्स और रेगुलेशन नहीं होंगे, कोई डिसिप्लिन नहीं होगा। तो डिसिप्लिन की ज़रूरत होती है क्योंकि सब लोग अलग-अलग बैकग्राउंड से हैं, तो इम-, मतलब पार्शियल नहीं होना, हमें इम्पार्शियल रहना है। यूनिटी ऑफ कमांड, कमांड यानी कि जो एक हेड है इंस्टीट्यूशन का, वो सबको एक कमांड देगा, principal है या हेड ऑफ द स्कूल है, वो सबको कमांड कर लेगा, कंट्रोल देगा, ठीक है। यूनिटी ऑफ डायरेक्शन यानी कि एक डायरेक्शन दी जाएगी नेचर, मतलब काम के लिए कि आपको ये हमें ऑब्जेक्टिव है हमारा, ये हमें अटेन करना है, और वो होगी हमारी यूनिटी ऑफ डायरेक्शन कि हमें कैसे भी करके ऑब-, अ, अटेन करना है, कैसे भी इन द गलत सेंस में नहीं, जितने हम मेथड यूज़ कर पाए सब अच्छे वे से हमें अटेन करना है, ठीक है। Subordination of individual interest to general interest, यानी कि सबके जनरल इंटरेस्ट को देखते देखते हमें उसको, सबके इंडिविजुअल एफर्ट्स इंटरेस्ट को देख के हमें सिर्फ जनरल इंटरेस्ट पे आना है, ठीक है। जैसे कि सबके कुछ अपने पर्सनल इंटरेस्ट होंगे, जैसे कि मैं मैथ्स पढ़ाऊंगी, उसको भी मैथ्स पढ़ानी है, तो ऐसा हो सकता है हम क्लास में डिवाइड कर लें कि आप इन क्लासेस को पढ़ा लेना, मैं उन क्लासेस को पढ़ा लूँगी। ऐसा होता भी है कि दो दो मैथ्स टीचर हैं, एक जैसे टेंथ की टीचर है तो नाइन टेंथ की दो मैथ्स टीचर है, एक आधे सेक्शन को पढ़ाएगी, दूसरे सेक्शन को कोई और पढ़ाएगी। तो इंडिविजुअल इंटरेस्ट से हमें जनरल इंटरेस्ट में आना पड़ेगा, ठीक है। अब है सेंट्रलाइजेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन, इन दोनों को हमें बैलेंस करके चलना पड़ेगा। अब वो देखते हैं वो कैसे होगा। देखिए पहले सेंट्रलाइजेशन का मतलब समझते हैं। सेंट्रलाइजेशन क्या होती है?
हायर ऑफिशियल्स के पास जो पावर हो और डिसेंट्रलाइजेशन हो, जो वो पावर्स हैं वो बाकी लोगों लोगों में बढ़ जाए। जैसे कि एक इसे एग्जांपल से समझते हैं, जो कि फ़ीस होती है, हमें स्कूल में कितनी फ़ीस देनी है, बच्चों से कितनी फ़ीस लेनी है। अब यहाँ पे management की बात है तो हम ऐसे student नहीं सोचेंगे, ठीक है। तो हमें student से कितनी फ़ीस लेनी है, क्या पॉलिसीज़ होंगी, एडमिशन कैसे होगा बच्चों को, ये टीचर्स नहीं सोचती, ये हेड्स सोचते हैं स्कूल के, ठीक है। अब हमने सब कुछ कर लिया, अब क्लास कैसे मैनेज होगी, क्या मेथड होंगे, वो टीचर्स सोच सकती हैं, यानी कि डिसीजन पावर जो है वो बढ़ जाएँगी। सिंपल सा सेंट्रलाइजेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन का ये मीनिंग है। सेकंड है, सॉरी एट्थ है रिम्यूनरेशन। इसका मतलब है पे स्केल जो होना चाहिए वो सबके लिए इक्विटेबल होना चाहिए, जस्ट होना चाहिए, ये नहीं कम ज़्यादा दे रहे हैं या फिर इसको ज़्यादा देंगे उसको कम देंगे, नहीं, जस्ट होना चाहिए। नेक्स्ट है scalar, scalar chain. Scalar chain में देखिए हम नीचे से लो टू हाई जाएँगे, मतलब ठीक है, टॉप टू बॉटम भी जा सकते हैं। इसमें क्या होगा कि जैसे स्टूडेंट्स हैं, अगर वो कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो वो अपने टीचर्स को बताएँगे, टीचर्स को अगर कोई प्रॉब्लम है तो वो इंचार्ज को बताएँगे, इंचार्ज जो है वो एचओडी को बताएँगे, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट को बताएँगे, ठीक है। अगर हेड ऑफ द डिपार्टमेंट को कोई प्रॉब्लम आ रही है तो वो एच ओ एस बताएँगे, हेड ऑफ स्कूल को बताएँगे या वाइस principal को बताएँगे। और इन सब का हेड कौन होता है, principal होता है या फिर मैनेजर होता है, ठीक है। तो हम अपनी जो प्रॉब्लम्स हैं वो किसी को बताएँगे आगे कि ये ये हमारे साथ प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। तो हम लो टू हाई जाएँगे, मतलब नीचे से ऊपर की तरफ जाएँगे। नेक्स्ट है इक्विटी। इक्विटी का मतलब है हमें सबके साथ जस्ट रहना है, एक होके, चाहे वो कोई से रिलीजन का हो, जेंडर का हो, कास्ट का हो, किसी भी नेशन का हो, हमें सबके साथ एक होके रहना है, ठीक है। नेक्स्ट है स्टेबिलिटी ऑफ पर्सनल। इसका ये मतलब है कि जैसे कि कोई स्कूल है, वो आज एक टीचर रख रहा है, दो दिन बाद उसको निकाल रहा है, फिर एक टीचर रख रहा है, उसको दो दिन बाद निकाल रहा है, तो इससे क्या होगा, फ्रेश टीचर होंगे, उन्हें वापस से वो टाइम स्टार्ट करना पड़ेगा, उनकी एनर्जी टाइम सब वेस्ट होगा, स्टूडेंट्स का भी टाइम वेस्ट होगा, यानी स्टेबिलिटी नहीं है, वो एक नहीं है, मतलब वो ढंग से काम नहीं कर पा रहे। तो स्टेबिलिटी के होने का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। अगर हम स्टेबल ही नहीं होंगे, ठीक है, तो हम अपने स्कूल को प्रॉपरली मैनेज नहीं कर पाएँगे और स्टूडेंट्स को और बाकी सबको भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करने को मिल सकती है। और हमें खुद को भी मैनेज करने की दिक्कत पड़ सकती है। हम न्यू आएगा, कोई फ्रेशर आएगा बार बार, तो हमें उसे वापस से वही सब चीज़ें समझाना पड़ेगा और इससे सबकी वेस्टेज होगी। नेक्स्ट है इनिशिएटिव, ठीक है। सबसे पहला जो स्टेप होता है मोटिवेशन, ये हमने साइकोलॉजी में भी पढ़ा है, तो हमें खुद मोटिवेटेड रहना है। जैसे कोई कोई काम नहीं कर पा रहा, कोई हमारा को वर्कर काम नहीं कर पा रहा, तो खुद इनिशिएटिव लेके हम वो काम कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है स्पिरिट डी कॉप्स। इसका क्या मतलब है, टीम स्पिरिट होनी चाहिए ऑर्गेनाइजेशन में। कोई ऑब्जेक्टिव हो सकता है डिफिकल्ट हो, लेकिन अगर हम आई फीलिंग को वी फीलिंग के साथ रिप्लेस कर देंगे, टीम स्पिरिट डेवलप कर लेंगे, तो हम कोई भी ऑब्जेक्टिव को अटेन इजीली कर पाएँगे, ठीक है। तो अभी हमने ये देखा, ये जो हमने ट्वेल्व टू थर्टीन पॉइंट्स देखे, ये क्या थे, प्रिंसिपल्स थे school management के, कि स्कूल को मैनेज करने के क्या प्रिंसिपल्स होते हैं।
अब हम देखते हैं स्कूल के फंक्शंस क्या होते हैं। Functions of management देखेंगे, स्कूल के फंक्शंस नहीं, management के फंक्शंस देखते हैं अब हम। देखो, किसी भी चीज़ को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हमें एक प्लान चाहिए कि हमें क्या करना है, कौन ये काम करेगा, ठीक है। जैसे कि हमने स्कूल में सोचा कि इतने सब्जेक्ट्स पढ़ाने हैं, हिंदी है, मैथ्स है, साइंस है, एसएसटी है, लेकिन हमारे पास मैथ्स टीचर्स ही नहीं है, ठीक है। तो ऐसा नहीं होगा, हमें पहले से ऑब्जेक्टिव सोचने हैं और कौन सा काम कौन करेगा ये सोचना है हमें, ठीक है। सेकंड पे है ऑर्गेनाइज, कैसा काम है, कौन कब करेगा, अवेलेबल रिसोर्सेज ये हैं हमारे पास, हमें पहले ही बताना है, ऑर्गेनाइज करना है अपने काम को, ठीक है, ताकि हमें प्रॉपर आंसर मिल चुके। हमें अपने एफर्ट से, ह्यूमन एफर्ट से, रिसोर्स को असेंबल करके कोई भी चीज़ को ऑब्टेन करना है, ठीक है, ऑर्गेनाइज करके, ठीक है। सबसे पहले हमारा हो गया प्लान, सेकंड नंबर पे हो गया हमारा ऑर्गेनाइज, थर्ड नंबर पे आएगी स्टाफिंग। स्टाफिंग का मतलब है कि प्रॉपर ट्रेनिंग लेके डेवलपमेंट से हमें ये सिलेक्ट करना है कि कौन सा काम कौन कर सकता है, ठीक है। जैसे कि ये जो ये सब टॉपिक है ये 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 ले सकते हैं, ये वाली टीचर ले सकती है, या हमारे फाइनेंस को ये लोग संभाल सकते हैं, तो हमें स्टाफिंग करनी है। और उसके बाद क्या होगी, हमें करनी पड़ेगी डायरेक्टिंग, यानी कि अब हमने काम तो बता दिया कि तुम्हें ये काम करना है और वो काम करना है, लेकिन अब हमें उन्हें टाइम बाय टाइम डायरेक्ट करना पड़ेगा, उन्हें टास्क देने पड़ेंगे कि अब आपका ये टास्क है, ठीक है। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उन्हें सुपरवाइज करना पड़ेगा, उन्हें मोटिवेटेड रखना पड़ेगा, कम्युनिकेशन डेवलप करनी पड़ेगी कि आपको ऐसे कम्युनिकेट करना है, और ठीक है, हेड को हमेशा जो लीडर होता है उसको कम्युनिकेशन और लीडरशिप क्वालिटी उसके अंदर होनी चाहिए, जिससे कि वो डायरेक्ट कर पाए अपने हर एक स्टाफ को इक्वली, ठीक है। तो अब उन्होंने डायरेक्ट भी कर दिया, अब उनके पास बचा कंट्रोलिंग, यानी जो भी एक्टिविटीज़ प्लान हो हुई हैं वो अपने प्लान के अकॉर्डिंग चल भी रही हैं कि नहीं चल रही, तो कंट्रोल करना है, ठीक है। हमारा जो गोल है वो हमें ऑब्टेन करना है, वो कैसे भी हमें करना है अच्छे वे से, लेकिन ठीक है, तो उसको हम कंट्रोल करेंगे, ठीक है। और ये इस हमें हर टाइम पे ज़रूरत होती है इन स्टेप्स की, यानी कि साइकिल टूटनी नहीं चाहिए। जो पांचों अभी हमने स्टेप्स पढ़े थे, प्लान है, ऑर्गेनाइज है, स्टाफिंग है, डायरेक्टिंग है और कंट्रोलिंग है, ये एक साइकिल की तरह काम करेंगे, कंट्रोल हमें बनाए रखना है, ठीक है। तो अगर ऐसा नहीं है कि हमने ये स्टेप मिस कर दिया या फिर हम सोचेंगे इसकी जगह कोई और साइकिल आ जाए, ब्रेक वो आ जाए और कोई स्टेप आ जाए, तो ऐसा नहीं होता। ये फाइव स्टेप्स हैं और आपको इस सीक्वेंस में लर्न करना पड़ेगा और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। अब जो हम नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, role and function of principal as a school manager. School का जो मैनेजर होता है जो कि होता है principal, ठीक है, principal होता है। अब उस वो उसका क्या क्या रोल होते हैं वो हम समझेंगे, और ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये हमारा लास्ट टॉपिक भी होगा इस टॉपिक का, जो हमने यूनिट वन का टॉपिक टू कर रहे हैं उसका ये लास्ट टॉपिक होगा। अब देखिए, जो स्कूल का मैनेजर होता है या फिर principal, वो एज किसकी तरह काम करता है? एज एन एडमिनिस्ट्रेटर की तरह। एडमिनिस्ट्रेटर क्या है पहले हम वो देखते हैं। एडमिनिस्ट्रेटर को अगर हिंदी में बोले तो प्रबंधक, यानी कि इनका क्या काम होता है, टीचर्स की ग्रोथ का इनका काम है कि टीचर्स की कैसी ग्रोथ होगी, रिकॉर्ड्स वगैरह मेंटेन करते हैं, डॉक्यूमेंट्स को मेंटेन करते हैं, क्या पॉलिसी क्या रूल्स बनेंगे ये सब देखते हैं, ठीक है। और अगर हम देखें principal as a manager, as a planner कैसे होता है, क्योंकि ये एम्स और ऑब्जेक्टिव को डिज़ाइन करता है, क्या करिकुलर क्या को करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं हमारे पास वो हमें करवानी है, ये सब उसको वो ऑर्गेनाइज करता है। ये ह्यूमन को और नॉन ह्यूमन रिसोर्सेज यानी कि जो लोग हैं और जो हमारे पास मटेरियल है उनको मैनेज करता है, इसलिए हम इसे प्लानर और ऑर्गेनाइजर ऑर्गेनाइजर भी कहते हैं। ये इवेलुएटर की तरह वर्क करता है क्योंकि ये टीचर्स को देखता है कि उनमें क्या नीड है उनमें इम्प्रूवमेंट की, या उनको और क्या टीचिंग प्रैक्टिस वो कर सकते हैं, स्टूडेंट्स की परफॉर्मेंस को भी वो चेक करते हैं, ठीक है, क्लासरूम में सजेशन भी देते हैं टीचर्स को भी स्टूडेंट को भी, इसलिए हम उन्हें इवेलुएटर भी बोल सकते हैं। ये एक लीडर होते हैं, ठीक है। इनको चैलेंजेस को डील करने के लिए बहुत पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए, अगर कोई स्टाफ सजेशन दे रहा है उसको वेलकम करना चाहिए, ठीक है। और इसमें गुड मैनर्स होने चाहिए, मतलब स्कूल में कॉन्फ्लिक्ट ना हो जिसकी वजह से ये दूसरों के बिहेवियर को इन्फ्लुएंस कर पाए। अगर कोई टीचर गलत किसी चीज़ के लिए बोल रही है लेकिन वो खुद नहीं समझ पा रही कि ये पॉलिसी गलत है, तो एज अ गुड वे में उन्हें अपने बिहेवियर से उन्हें समझाना चाहिए, ठीक है। मतलब उन्हें एज अ लीडर काम करना है तो लीडर के अंदर लीडर की क्वालिटीज़ उनमें होनी चाहिए। अब अगर हम बोलें कि जो principal है, हेड है, जो मैनेजर है, वो एक कोऑर्डिनेटर होता है यानी लाइसेंस ऑफिसर होता है। इसमें क्या होता है, वो किसको कोऑर्डिनेट करता है, किसके बीच में रोल, अगर स्टूडेंट टीचर को कोऑर्डिनेट करता है, सोसाइटी और स्कूल को एक करके रखता है, वो स्टूडेंट टीचर और स्टाफ को एक करके रखता है, वो ठीक है अदर डिपार्टमेंट के साथ मिलके रहता है, ठीक है। तो वो प्रॉपर एडवाइस भी देता है कमिटीज़ को, सिलेक्शन स्टाफ को, ठीक है, वो कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करता है। तो ये सब है, ये कोऑर्डिनेटर है, इसलिए हम कहते हैं कि ये अलग-अलग अथॉरिटीज़ को कोऑर्डिनेट करके रखता है। तो ठीक है, हमने अब ये पांच चीज़ें देखी कि क्या रोल होता है principal का। सबसे पहला एडमिनिस्ट्रेटर का, इवैल्यूएटर का, लीडर, प्लानर एंड ऑर्गेनाइजर और लाइसेंस ऑफिसर यानी कि कोऑर्डिनेटर भी जिसको हम बोलते हैं। तो ठीक है, तो ये मैं हमने करा था यूनिट टू का, यूनिट वन का सेकंड टॉपिक हमने आज कवर कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम थर्ड टॉपिक देखेंगे। थर्ड टॉपिक है हमारा total quality management T Q M, जो कि एक बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। होप है आपको इतना समझ आया होगा जितना आज हम करा। अगर नहीं समझ आया तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या telegram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया हुआ है, वहाँ पे भी जाके आप पूछ सकते हैं। सो होप है आपको वीडियो समझ आई होगी। And if you like watching the Education Hub videos, so do subscribe to my channel. Thanks for watching.